आज हम बनाने वाले हैं आलू और Methi की ऐसी लाजवाब मज़ेदार सब्जी जो कि शायद ही आपने कभी मेरे इस तरीके से बनाई हो, क्योंकि भाई सब्जी ऐसी होनी चाहिए ना जो कि हेल्दी भी हो, टेस्टी भी हो और बनाने में हो एकदम आसान। तो चलिए आज आप मेरी रेसिपी देखिए, बहुत ही सिंपल लगेगी आपको एकदम।
नमस्कार, आप सभी का कान्ता के चैनल Taste of Indians में बहुत बहुत स्वागत है।
तो भाई आलू और Methi को मैंने अच्छे से धोने के बाद कर लिया कट, और ये है डेढ़ करछी सरसों का तेल। जैसे तेल गर्म हो गया तो इसमें हमने ऐड कर लिया थोड़ा सा नमक, और अब हम ऐड कर रहे हैं कटे हुए आलू। तो हम क्या करेंगे, आलूओं को मिक्स करने के बाद यहाँ पर फ्लेम को कर देंगे एकदम हाई, और हाई फ्लेम में आलूओं को गोल्डन ब्राउन होने तक कर लेंगे फ्राई, लगभग 80% कुक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आलू फर्स्ट क्लास फ्राई हो चुके हैं और लगभग ये 70 से 80% हो चुके हैं कुक। तो अब हम क्या करेंगे भाई, बिल्कुल सिंपल रेसिपी है। हम इन आलूओं के ऊपर अच्छे से कवर कर देंगे Methi, यानी Methi हम यहाँ पर इस तरह से फैला करके रख देंगे और बिना कुछ ऐड किए हम ढक करके रख देंगे लो फ्लेम में इसे कुक होने के लिए नेक्स्ट सात से आठ मिनट के लिए बस। और अब लो फ्लेम में कुक होते हुए इसे तकरीबन सात से आठ मिनट हो चुके हैं। तो हम मिला लेंगे यहाँ पर कुछ मसाले, जिनमें कि मैं ले रही हूँ नमक आधा चम्मच, और ये है मिर्च। मिर्च मैं अभी और ऐड करूँगी, वो ख़त्म हो गई थी मेरी मसालेदानी में। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा ही चम्मच मैं ले रही हूँ किचन किंग भी। तो मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। तो भाई अब इस Methi की सब्जी को एकदम यूनिक और लाजवाब टेस्ट देने के लिए मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ दो कटे हुए मीडियम साइज़ के प्याज, एक इंच अदरक का कद्दूकस किया हुआ टुकड़ा और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, और इन्हें कर लेंगे अच्छे से मिक्स। कभी आपने इस तरह से बनाई है Methi? नहीं ना? एक बार बना करके देखिए ना, आप उंगलियां चाटते रह गए तो फिर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि नहीं कान्ता आपने गलत रेसिपी बताई है, ये तो टेस्ट नहीं आ रहा, लेकिन ऐसा होगा ही नहीं। तो भाई अच्छे से यहाँ पर इन सब चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब हम क्या करेंगे, लो फ्लेम में फिर से ढक करके इसे कुक होने देंगे लगभग तीन मिनट के लिए। इतना ही काफ़ी है, तीन से चार मिनट, इससे ज़्यादा ओवर कुक आप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। और अब यहाँ पर इस सब्जी को कुक होते हुए लो फ्लेम में तकरीबन चार मिनट हो चुके हैं और इससे ज़्यादा हमें और कुक नहीं करना, वरना भाई जो प्याज हमने डाला है ना और लहसुन अदरक, तो उसके टेस्ट में हो जाएगी गड़बड़ी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। तो जी हमने गैस को कर लिया बंद और हम सर्व कर रहे हैं अपनी गर्मा गर्म आलू Methi की सब्जी को, जिसे कि हमने बनाया बिल्कुल सिंपल और यूनिक तरीके से। भाई मैं तो इसी तरीके से बनाती हूँ और अपना तरीका ही मैं आप लोगों के साथ करती हूँ शेयर भी। एक बार आप ट्राई करके देखिएगा ना, आपको मज़ा आ गया ना, फिर आप कहिएगा।
तो यहाँ पर जो प्याज, लहसुन, अदरक हमने ऊपर से डाले हैं मसालों के साथ, उनका टेस्ट इतना गजब का होता है ना कि आप भी हैरान रह जाएंगे खा करके। तो ये लीजिए जी, हमारी फर्स्ट क्लास आलू methi की sabji हो गई है तैयार। अब चाहे तो आप इसे रोटियों के साथ खाएं या फिर पराठों के साथ। तो चलिए जी, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज के छोटा सा आलू methi का वीडियो भी ज़रूर पसंद आया होगा, जिसे कि हमने बनाया बिल्कुल सिंपल तरीके से। हो सके तो मेरी इस रेसिपी को एक बार आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फिर कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए जी, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.
तो आज का ये मेरा वीडियो आप सभी को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, अगर मेरे इस चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो चलिए आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।